आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ और यह हमरा पेपर है यह हम मान लिए अगर आप डाउटनेट राफ डाउटन के थूप और हमें यह पता है जब भी दो बॉड़ी या सबस्टन्स को उनके एगंस्ट में राफ किया जाता है तो क्या होता है उस बॉड़ी में चार्ज डेविलप होता है तो हम यह पर लिख पाहिंगो आँ डें टू बॉड़ी माइज होता है यह बॉडी चार्ज एक्वाइर करता है यह बॉडी मैं तो हम यहां पर मान रहे यह जो बॉडी था इसने मान लिए हमने small q charge acquire कर लिया यह जो body था यहां पर इसने capital q charge acquire कर लिया और यह charge की बज़ा से यहां पर क्या force develop होगा charge की बज़ा से हम सबको पाता है यहां पर electrostatic force develop हो जाए और यह electrostatic force जो होता है यह attractive भी होता है और यह repulsive भी होता है यह attractive तब होता है जब भी जो charge होता है उनका sign opposite होगा जैसे हमने माल लिया एक अगर q होगा एक minus q होगा तब भी attractive how repulsive तब होगा जब यह एक दोनों का charge होगा सेंग का होगा तो q एक अगर q होगा तो plus q थे दुसरा भी plus q होगा तब भी यह जो फोर्स हो गाई हो जाएका तो यहां पर, यहां पर हमें attractive बोल रहा है था हम माल लेते कोई भी एक जो, यहां पर चार्ज आकोयर होगा, वह नेगटिव में acquire होगा, तो यहां पर electrostatic force का जो नेचार हो कैसा है, attractive. तो यही दिया ने यहाँ पर होने का attractive होने का challenge यहाँ और दूसरे sign के आ जाता है, और यहाँ पर कौन सा force act करते है। जब भी एक स्ट्रॉक और दूस पिपर में रापके जाता है तो इलेक्टर स्ट्रटिक जो फोर्स होते हो यहाँ पर एक्ट करते हैं। Thank you!